So hello students, welcome back to my YouTube channel S V study classes nine three three five पर बच्चों। तो कैसे आप सब, और I hope आप सभी स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे और आपकी स्टडी शानदार चल रही होगी बच्चों। तो बच्चों आज के इस वीडियो के अंतर्गत हम लोग डील करने वाले हैं class twelfth chemistry का एक वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट पोर्शन है, जो है class twelfth chemistry के चैप्टर फर्स्ट, यानी कि आपके boardexam 2024 में क्या हुआ है, कुछ सिलेबस कम हुआ है, उसके अकॉर्डिंग ये है chemistry का चैप्टर नंबर फर्स्ट। इससे पहले अगर हम देखते तो ये था हमारा चैप्टर नंबर टू। इससे पहले जो फर्स्ट चैप्टर था वो था सॉलिड स्टेट, यानी कि ठोस अवस्था। वो चैप्टर आपके सिलेबस से हट चुका है, वो आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो आपके चैप्टर में जो फर्स्ट चैप्टर आया है वो है vilyan, और इसका पार्ट थ्री है जो हमारे numerical का है, यानी कि आंकिक प्रश्न जो आते हैं, जो हमारे numerical का आते हैं, उनका ये हमारा थ्री नंबर वीडियो है, लेक्चर नंबर थ्री है बच्चों। तो बच्चों इस वीडियो के अंतर्गत हम वो आपको numerical बताएंगे जो आपके बोर्ड एग्जाम के अंदर आने के चांसेस सबसे ज़्यादा है। जैसे कि आपके सामने हमारा फर्स्ट numerical है कि यूरिया के जीरो पॉइंट जीरो वन मोल जलीय विलयन का सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड पर परासरण दाब ज्ञात कीजिए। क्या आपको इसका लग सकता है, इसका कितना परासरण दाब हो सकता है, तो इस चीज़ के बारे में हम लोग बात करेंगे। देखिए यूरिया के विलयन की जो यानी कि इतने मोल जो हमें इसकी कॉन्सेंट्रेंटी दी गई है जीरो पॉइंट जीरो वन मोल। अगर हम इन चीज़ों को लिखने से पहले अगर हम लिख लें गिवन हमें क्या क्या दिया गया है तो सबसे अच्छा रहेगा और बेहतर रहेगा, ठीक है। तो हमने लिख, लिख लिया कि ये चीज़ हमें दी गई है, और क्या दिया गया है जलीय विलयन का जीरो, अ, सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड पर, यानी कि हमें टेम्परेचर यानी कि तापमान दिया गया है। तापमान दिया गया कितना, सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड। अब बच्चों यहाँ पर सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान दिया गया है, इसको क्या करेंगे हम केल्विन में चेंज करेंगे। केल्विन में चेंज करने के लिए इसमें हम क्या करेंगे दो सौ तिहत्तर को जोड़ देंगे। दो सौ तिहत्तर को जब हम जोड़ देंगे तो हमारे पास आ जाएगा तीन सौ केल्विन। तो इसका तापमान जो हो गया वो हमारे पास हो गया बच्चों तीन सौ केल्विन। और इसमें हमसे परासरण दाब यानी कि पाई बराबर क्वेश्चन मार्क। अब हमें ऐसा कोई सूत्र पूछना है जिसमें इन सारी वैल्यू को, तो बच्चों इसमें एक आर का मान भी आएगा, वो हमारा मान जो होता है कांस्टेंट होता है, एक नियतांक होता है, जिसका मान होता है zero point zero eight two one. ये हमारा आर का मान होता है। तो इसमें जो हम सूत्र लगाएंगे बच्चों, हमें सूत्र पता होना चाहिए, पाई इक्वल टू होता है सी आर टी। इससे पहले शायद आपने क्वेश्चन ये वाला सूत्र पढ़ा हो, pi V equal to N R T, N R T शायद ये पढ़ा होगा। तो बच्चों ये जो सूत्र है वो इसी सूत्र से आया हुआ है। तो जहाँ पर जिसकी ज़रूरत पड़ती है हमें वो लगाना होता है। इन सारी चीज़ों के बारे में मैंने लेक्चर फर्स्ट में डिस्कस किया था, कहाँ पर कैसे सूत्र लगाना है, कैसे उसको चेंज करना है, इन सारी चीज़ों के बारे में मैंने डिस्कस किया था। तो बच्चों यहाँ पर हम सूत्र लगाएंगे pi equal to C R T. जैसे कि आइए इसमें मान रख देते हैं, पाई का मान हमसे पूछ रहा है पाई का मान यानी कि परासरण दाब हमसे पूछ रहा है। सी का मान हमें दिया गया है कितना, zero point zero one into R का मान हमें पता है zero point zero eight two one into हमें किसका है टी, टी का मान हमें पता है कितना है तीन सौ। अब इन सारी जो भी मान हमारे पास दिए गए हैं इनको जब हम गुणा करेंगे यानी कि इनके जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास जो पाई का मान निकल के आ जाएगा वो कितना आएगा। तो जब बच्चों इसका हम इनको सभी को गुणा कर लेंगे जो हमारे पास फाइनली में मान आ जाएगा zero point zero two four six three कितना वायुमंडल आएगा। बच्चों ये जो हमारा इसका परासरण दाब जो होता है वो इतना वायुमंडल आ जाएगा। इसको हम एटीएम भी लिख सकते हैं, एटमॉस्फेयर प्रेशर एटीएम। इतना जो है हमारा इसका परासरण दाब आ जाएगा। आई होप ये Numerical आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखिए बच्चों Numerical, नेक्स्ट Numerical है। देखिए नेक्स्ट जो Numerical है काफ़ी इंपॉर्टेंट Numerical है। देखिए बच्चों दूसरा Numerical हमसे कह रहा है कि 20 सेंटीग्रेड पर ग्लूकोज के 0.01, 0.025 मोल हैं 500 एम एल जलीय विलयन में घुले हुए हैं, तो विलयन का परासरण दाब कितना होगा। तो बच्चों देखिए यहाँ पर हमें जो चीज़ दी गई सबसे पहले हम वो नोट कर लेते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे गिवन, हमें क्या क्या दिया गया है, क्या दिया गया है 0.1 मोल यानी कि एन का मान हमें दिया गया है 0.025 मोल हमें दिया गया है। हमें आयतन दिया गया है बी इक्वल टू पाँच सौ एम एल, यानी कि 500 एम एल को जब हम लीटर में चेक चेंज करेंगे, इसको हम 1000 से जब भाग देंगे तो दो जीरो से कैंसिल, पाँच इक्कन पाँच, पाँच दूनी दस, यानी कि जीरो पॉइंट फाइव लीटर। ठीक, और क्या दिया गया, टी का मान हमें पहले ही पता है कितना होता है, दिया गया है बीस प्लस दो सौ तिहत्तर इजुकल टू दो सौ तिरानवे केल्विन हो जाएगा बच्चों। ये हमें सेंटीग्रेड में दिया है तो हमें केल्विन में चेंज करना पड़ेगा, तो इसको हमने केल्विन में डायरेक्ट चेंज कर लिया। हमें आर का मान दिया गया है zero point zero eight two one, ये आपको किसी सूत्र में नहीं दिया होगा, किसी क्वेश्चन में नहीं दिया। और शायद बच्चों एक चीज़ समझ लीजिए, हो सकता था यहाँ पर आपको वो एग्जाम के अंदर आर का मान दे भी दें, अलग से लिख के दे देंगे zero point zero eight two one, R का मान लिख कर भी दे सकते हैं। वैसे आपको याद रखना, नहीं दिया तो फिर आप क्या करेंगे। और हमें पाई का मान बच्चों निकालना है, तो हमारे पास सूत्र इसमें लगेगा जो वो लगेगा Pi V equal to N R T, ये सूत्र यहाँ पर लगेगा क्योंकि यहाँ पर हमें आयतन भी दिया गया है, एन का मान भी दिया गया है, इन सारी चीज़ों के बारे में हमसे दिया गया है। हमसे आई पाई बराबर पूछ रहा है तो पाई बराबर क्या हो जाएगा, N R T divide by V हो जाएगा। ये जो बी है वो नीचे आ जाएगा, पाई के साथ में जो बी है वो आ जाएगी नीचे, तो हमारे पास फाइनली जो सूत्र आ जाएगा वो ए वाला आ जाएगा। ये सूत्र में क्या करना है, लगाना है, इसमें हमें वैल्यू पुट करनी है। देखिए देखिए पाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, pi equal to pi N का मान हमें दिया गया है zero point zero two five into R का मान zero point zero eight two one into T का मान दिया गया दो सौ तिरानवे। ठीक है, पाई का मान दो सौ तिरानवे और टी का मान, हाँ सॉरी, टी का मान दो सौ तिरानवे, बी का मान हमें दिया गया zero point five litre, zero point five litre. अब हमें इन सारी चीज़ों को जब हम गुणा करेंगे, ऊपर वाली जो भी वैल्यू है इन सारी वैल्यू को, सारे मानों को जब हम गुणा करेंगे तो हमारे पास आएगा जीरो पॉइंट, ये कुछ नहीं बच्चों, zero point zero, zero point six zero three one three eight two five, इसका divide by five point five. इन देखिए जो भी आपके ऊपर मान दिए गए इन मान को जब आप गुणा करेंगे तो हमारे पास एक मान आ जाएगा zero point six zero one three two eight two five. ये जो हमारे पास मान आ जाएगा, जब आप इस मान को इससे भाग करेंगे, जब आप इसको भाग देंगे इस मान से जीरो पॉइंट फाइव से, तो जो आ जाएगा one point two zero two seven आ जाएगा, इतना आ जाएगा पाई का मान। इसका मान हो जाएगा वायुमंडल, मात्रक होता है बच्चों वायुमंडल। ये हमारे पास बच्चों आ जाएगा इसका आंसर। ठीक है, नेक्स्ट Numerical देखिए। ये बच्चों नेक्स्ट हमारे पास जो Numerical है वो है कि जीरो सेंटीग्रेड पर किसी विलयन, किसी विलयन जो है दस ग्राम कार्बनिक पदार्थ प्रति लीटर, कार्बनिक पदार्थ प्रति लीटर कुल जलीय विलयन का परासरण दाब कुल यानी कि प्रति लीटर है, कुल विलयन का परासरण दाब इतना है वन पॉइंट वन एट है। पदार्थ का अणुभार हमें ज्ञात करना है, यानी कि इसका हमें पदार्थ जो है उसका अणुभार निकालना है। जैसा समझिए, पहले हम नोट करेंगे गिवन, हमें क्या दिया गया है, क्या दिया गया है, हमें दिया गया तापमान सेंटीग्रेड कितना, जीरो सेंटीग्रेड दिया गया, इसका मतलब दो सौ तिहत्तर केल्विन हो जाएगा। ठीक है, तापमान दो सौ तिहत्तर केल्विन। हमें यहाँ पर डब्लू का मान दिया गया है दस ग्राम। अणुभार यानी कि हमसे यम पूछा गया है। हमें पाई का मान दिया गया, परासरण दाब one point one eight ATM हो जाएगा, या वायुमंडल आप लिख सकते हैं। और हमें क्या दिया गया, कार्बन पदार्थ आयतन दिया गया है, प्रति लीटर का मतलब होता है बच्चों एक लीटर, ठीक है। इतनी सारी वैल्यू हमको दी गई है। हमें सूत्र पड़ता है क्या होता है, pi V equal to N R T, pi V equal to N R T होता है, लेकिन एन का मान नहीं दिया है। हमने पीछे जब हम लोग पहले मोलरता वगैरह में पढ़ते थे, एन इक्वल टू हमने पढ़ा था डब्लू अपॉन एम, पढ़ा था नहीं पढ़ा था बच्चों? तो एन की जगह पर हम इसी मान को रख देंगे। क्या लिखेंगे, pi V equal to W upon M R T. अब हमें इस सूत्र में मान रखने हैं बच्चों, देखिए कैसे रखना है समझिए। पाई, पाई का मान हमें दिया गया कितना, one point one eight, one point one eight into इस बी का मान जो है वो हमें एक लीटर दिया गया है, इंटू में वन हो जाएगा, इजुकल टू कितना, डब्लू का मान हमें दिया गया है दस ग्राम, दस डिवाइड बाई ई एम हमसे पूछ रहा है, इंटू आर का मान हमें पता है zero point zero eight two one into T का मान हमें दिया गया है दो सौ तिहत्तर केल्विन। इतने मान हमें दिए गए, हमसे ई एम का मान पूछ रहा है। जब हम क्या करेंगे, देखिए अब हमें एक निकालना क्या है बच्चों, यम, इसकी हम तिरछा गुणा कर देंगे, इसके बट्टे में एक और ए चले जाएगा इसके साथ, ए आएगा इसके साथ, ठीक है, समझिए। तो यम इजुकल टू क्या हो जाएगा, दस गुणे zero point zero eight two one into दो सौ तिहत्तर डिवाइड बाई, ये जो मान है नीचे आ जाएगा। इसकी जब एक बार गुणा करेंगे तो इतना ही आएगा, इतना आ गया। अब आपको क्या करना है, इसका जब आप भाग करेंगे, इनकी गुणा करेंगे ऊपर वाले की, जो भी आपके पास आंसर आएगा उसको जब आप भाग कर देंगे, उसको भाग करके देख लेना, जब उसके पास फाइनली जो हमारा ई एम का मान आ जाएगा वो एक सौ नवासी पॉइंट फोर आ जाएगा बच्चों, एक सौ नवासी पॉइंट फोर आ जाएगा। इसका जो आंसर आ जाएगा एक सौ नवासी पॉइंट फोर आ जाएगा, यही इसका आंसर हो जाएगा। आप इसको गुणा करना और इससे आप इसको भाग दे देना, इतना मान आ जाएगा। आप लोग इतना काम कर लेना, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट देखिए, आप इस Numerical पर आपको स्टार लगा लीजिए। क्या कह रहा है समझिए, एक एक पॉइंट को समझिए, बहुत इंपॉर्टेंट Numerical है। देखिए बच्चों, क्वेश्चन कह रहा है कि 175 ग्राम जल वैद्युत अनपघट्य पदार्थ के 12.5 ग्राम मोल का विलयन बनाने पर क्वथनांक में 0.07 के का उन्नयन होता है, तो पदार्थ का मोलर द्रव्यमान ज्ञात कीजिए। हमें क्वेश्चन के अंदर दिया रहेगा और आपके बोर्ड एग्जाम का जो पेपर होगा उसमें भी दिया होगा कि जल के लिए केबी क्वथनांक में उन्नयन का मान इतना हमें दिया गया, केबी का मान दिया गया है। देखिए सबसे पहले आपको नोट करना है इसमें क्या-क्या दिया गया है।
बच्चों क्वथनांक में उन्नयन और अवनमन से लेकर हमारा क्वेश्चन है। जैसे कि हमें दिया गया है, यहाँ पर मान लीजिए हमें क्या किया दिया गया, टी डेल्टा टी का मान दिया गया है। डेल्टा टी का मान हमें कितना दिया गया, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन के ए वाला मान हमें डेल्टा टी का मान तो दिया गया है। और हमें क्या दिया गया, के वी इक्वल टू हमें दिया गया है कितना, ये दिया गया के वी का मान ज़ीरो पॉइंट फाइव टू। और हमें क्या दिया, डब्लू का मान दिया गया है बारह पॉइंट फाइव ग्राम। और हमें देखिए दो मान दिए, कैपिटल स्मॉल डब्लू ये दिया गया है और कैपिटल डब्लू का मान दिया गया एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर ग्राम। यानी कि स्मॉल डब्लू का मान तो हमें बारह पॉइंट फाइव ग्राम दिया गया है और कैपिटल डब्लू का मान दिया गया है बच्चों हमें सत एक सौ पचहत्तर ग्राम। अब हमसे पूछा क्या गया है, हमसे पूछा गया है ये चीज़ कि इसका जो द्रव्यमान होगा ई एम का मान हमसे पूछा गया है। E M equal to question mark. आपको एक सूत्र पता होना चाहिए, आपने पढ़ा होगा, delta T equal to K B into small W into one hundred एक हज़ार divide by M into capital W. ये आपने सूत्र पढ़ा होगा, इस पर इसको आपने सॉल्व किया होगा। इस सूत्र में हमें मान रखना है, कैसे रखना है समझिए। हमसे पूछा क्या गया बच्चों, ई एम पूछा गया है, तो हम क्या करेंगे, इस टी बी को, डेल्टा टी को इधर ले आएंगे। तो देखिए ई एम इक्वल टू क्या हो जाएगा बच्चों हमारा, के बी इंटू डब्लू इंटू एक हज़ार divide by delta T into capital W, delta T equal into capital W, ये हो जाएगा। अब हमें इसमें मान रख देना है, तो आइए बच्चों इसका हम मान रखते हैं। तो ई एम इक्वल टू बच्चों हमारे पास क्या हो जाएगा, के बी का मान हमें कितना दिया गया, ये दिया गया है zero point five two into W का मान, स्मॉल डब्लू का मान बारह पॉइंट फाइव ग्राम इंटू हमें और क्या दिया गया देखिए, इंटू हंड्रेड एक हज़ार डिवाइड बाई डेल्टा टी का मान जीरो पॉइंट सात ग्राम इंटू कैपिटल डब्लू का मान एक सौ पचहत्तर दिया गया, दिया गया एक सौ पचहत्तर। एक जीरो हटाइए यहाँ से, इसका दशमलव से इस जीरो को हटा दीजिए, ठीक है, हट गया। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर दो जीरो हैं, तो आप नीचे क्या करिए, दो जीरो बढ़ा दीजिए। आपने दो जीरो बढ़ा दिए, दस, दो संख्याओं के बाद दशमलव, तो हमने अब दो जीरो नीचे बढ़ा दिए, ऊपर दशमलव हटा दिया। अब इन दो जीरो से इस दो जीरो को कैंसिल कर दीजिए, हो गया। हमारे पास क्या बचा, बावन इंटू एक सौ पच्चीस इंटू टेन डिवाइड बाई सात गुणे एक सौ पचहत्तर। जब आप इसको गुणा करेंगे, जब आप इसको गुणा करेंगे और इतना से भाग करेंगे, आप गुणा कर लेना और इससे भाग कर लेना, तो हमारे पास जो यम का मान आ जाएगा वो आ जाएगा तिरपन पॉइंट जीरो सिक्स मोल, जीरो पॉइंट तिरपन, वो सॉरी तिरपन पॉइंट जीरो सिक्स। हमारे पास जो यम का मान आ जाएगा, जब इसको भाग करेंगे आप, इसकी गुणा करेंगे, इतने से भाग करेंगे, जब आप इससे गुणा करके इतने से भाग करेंगे तो तिरपन पॉइंट सिक्स आ जाएगा। ठीक है बच्चों, तो ये था यहाँ तक हमारा चला जो हमारा चैप्टर था विलयन, यानी कि Solution विलयन। इसके जो भी Numerical थे, जो भी Numerical थे वो हमने तीन पार्ट में कवर कर लिए। ऐसे Numerical जो इम्पोर्टेंट से भी इम्पोर्टेंट थे, जैसा कि आपको ये Numerical दिख रहा है कितना इंपॉर्टेंट है। अगर आप इसको कॉपी पे सॉल्व करें कई पर नाम है, हमने बहुत शॉर्ट में करा दिया, अगर आप गुणा करेंगे कई लाइन बढ़ जाएंगी। ठीक है, तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैंने वो Numerical कराए हैं जो आपके बोर्ड की इंपॉर्टेंसी से सबसे ज़्यादा है, क्योंकि कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो हर साल आते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जो हर साल ही आते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जैसे कि कुछ आने के चांस होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो हंड्रेड परसेंट आते ही आते हैं। तो ये जो Numerical थे बच्चों, ऐसे Numerical थे जो हंड्रेड परसेंट आते हैं, क्योंकि इसमें मैंने बहुत सारे आपको सूत्र बताए, जैसे pi V equal to N R T भी मैंने आपको इसमें लगा दिया, pi equal to C R T वाला भी सूत्र लगा दिया, delta T equal to K V into small W into एक हज़ार in divide by M into capital W A वाला सूत्र भी लगवा दिया। लगभग मैंने इस जो भी इस चैप्टर के जो भी सूत्र थे सारे सूत्रों पर Numerical करवा दिए। अब आप आसानी से कर लोगे, मैंने ये भी बता दिया। आपको कहीं पर भी सेंटीग्रेड में मान दिया हो तो उसमें दो सौ तिहत्तर आप जोड़ देंगे, बस वो आपका केल्विन में चेंज हो जाएगा। यानी कि आर का मान जो मैंने ऊपर बताया वो आपका कांस्टेंट होता है, हर मा-, हर मतलब सूत्र में आपको दिया रहेगा zero point zero eight two one होता है। लेकिन जैसे ही जैसे हम आर का मान जो होता है, जैसे अब, अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर शुरू करने वाला है, जो आपका नया चैप्टर आएगा उस विद्युत रसायन वाले, उसमें आर का मान बच्चों चेंज हो जाएगा, उसमें आर का मान लगेगा दूसरा, तो वहाँ पर जो मान लगेगा वो भी आपको बता दिया जाएगा कहाँ पर कैसे लगाना है। और ये तो आप पकड़ ही लोगे किस चैप्टर से Numerical हमारा है, जैसे कि विलयन वगैरह वगैरह की बात की जाएगी तो आपको समझ लेना है किस चैप्टर से दिया गया। जैसे इस चैप्टर इस वाले सूत्र में भी विलयन का मान दिया गया, जिक्र किया गया, तो वो सारे मान आपको पता चल जाएंगे किस चैप्टर से Numerical है, जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करोगे। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों में शेयर कर देना। तो जय हिंद, वंदे मातरम। हम मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टाटा।